ओम शांति। आज 27 मार्च 2023 आज की साकार मुरली से हमें गुण सीखने मिलता है खुशी का। खुशी सबसे बड़ा खजाना है। खुशी है तो सब कुछ है, खुशी नहीं तो कुछ भी नहीं। सदा खुश रहने के लिए हमारी ये आंतरिक स्थिति है, हमारी अपनी चॉइस है। सिचुएशंस कैसे भी हो, लेकिन हमारी मन की स्थिति जो है वो सदा एक रस रहे, ये हमारी अपनी चॉइस है। तो बाबा बच्चों को सदा खुश रहने के लिए कहते हैं, तो खुशी को अपनी चेक भी करना है। हमारी खुशी का आधार क्या है? अगर खुशी आधारित है किसी भी चीज़ पर तो वो सदा की खुशी नहीं होगी। हमारी खुशी अपनी आंतरिक होनी चाहिए। अगर किसी पर आधारित है, अगर किसी ने नामाचार के हुआ, किसी का कोई अचीवमेंट हो गई, कोई प्राप्ति हो गई जिसके आधार पर खुश होते हैं, आज किसी ने महिमा कर दी तो हम खुश हो गए, आज किसी ने हमें शाबाशी दे दी तो हम खुश हो गए, नामाचार हो गया तो खुश हो गए, किसी प्राप्ति के आधार पर खुश हो गए, या फिर कोई साधन, कोई सुविधा मिल गई जिसके आधार पर हमें खुशी मिल गई, या जो मनपसंदी चीज़ है वो हो गई तो खुश है, या यही अच्छा लगता है, चाहे वो वस्तु हो, व्यक्ति हो, वैभव हो, तो मनपसंदी चीज़ हो रही है तो खुश हो गए। तो ये खुशी सदा की नहीं है, क्योंकि ये आधारित है, डिपेंडेंट है, और डिपेंडेंट अगर है हमारी खुशी तो वो सदा की नहीं होगी, अविनाशी नहीं होगी। अगर हम सदा खुश रहना चाहते हैं तो हमारी मन की अवस्था ज्ञान युक्त होनी चाहिए, यानी हर परिस्थिति के अंदर हमारा स्टेट ऑफ माइंड बैलेंस हो। जिसमें विशेष रूप से आज बाबा ने एक बहुत सुंदर तरीका मुरली में बताया है, वो है ज्ञान का स्नान दो बारी करें। जैसे हम पानी के स्नान भी करते हैं तो फ्रेश फील करते हैं, इसी तरह से ज्ञान का स्नान करने से मन भी सदा रिफ्रेश रहता है, और जितना हमारा मन रिफ्रेश रहेगा उतना खुश रहेगा। इससे क्या होता है, एक तो हम बुरे संग से भी बच जाते हैं, हमारी मन की अवस्था मजबूत होने लगती है, ज्ञान की गहराई हमारे अंदर आने के कारण से उसे प्रयोग करना आसान हो जाता है, और जब हम ज्ञान का प्रयोग अपने जीवन में करते हैं तो समस्याएं ऑटोमेटिकली ख़त्म होने लगती है, संशय सारे ख़त्म होने लगते हैं और हमारी अवस्था जो है वो सदा हर्षित रहती है। कोई भी चैलेंज को हम चैलेंज नहीं, लेकिन हमारी अपॉर्चुनिटी आगे बढ़ने की समझते हैं, जिससे हम आगे बढ़ते जाते हैं। हमारे शिव बाबा पिता भी खुश होते हैं, शिव बाबा हमारा टीचर है तो टीचर भी हमसे खुश होते हैं, और हमारी सदा अविनाशी खुशी हम बनाए रख सकते हैं। तो आज सारा दिन में खुश रहें और खुशियां बांटें। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।